हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा डीएम ऑटो प्रोजेक्ट के बारे में कि कैसे हम डीएम का ऑटो प्रोजेक्ट बनाते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले ये हमारे पास में इसका कंटेंट होता है, ये इसी टाइप से आपको ये सारी चीज़ें बनी हुई मिलेंगी। अब हम डीएम प्रोजेक्ट ओपन करते हैं। ये देखिए, ये हमने डीएम प्रोजेक्ट ओपन कर लिया है। इसके अंदर आप चाहें तो एक और फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ से जाके कोई भी फ़ोटो। ये देखिए, ये फ़ोटो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। ये कुछ कटआउट मैंने पहले से ऑलरेडी रखे हुए हैं इसके अंदर, ये वाले, ये कटआउट रखे हुए हैं, ये ये और ये वाले। अब क्या है, हमने कहाँ जाना है, हमें यहाँ पे जाके सीधा नेक्स्ट कर देना है। जब हम यहाँ से नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद ये आता है आपका ऑटो। ये देखिए यहाँ पे ऑटो आ गया। ये ऑटो पे आपने क्या करना है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप क्या देखते हैं, ये आपके पास में Theme आ जाती है इस टाइप की। Theme पे आने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे ऑल पे हम जाते हैं तो यहाँ पे अगर आप चाहते हैं एनिवर्सरी के प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना तो एनिवर्सरी के आपके आ जाएंगे। अगर चाहते हैं बर्थडे के तो बर्थडे के जितने भी प्रोजेक्ट हैं आपके वो आ जाएंगे। अगर आप चाहते हैं वेडिंग के प्रोजेक्ट लेना तो वेडिंग के उस पर क्लिक कीजिए और ये आपके सारे प्रोजेक्ट जितने भी हैं ये आपके वेडिंग के आ गए हैं, ये वाले प्रोजेक्ट। इसमें चाहे आप और भी प्रोजेक्ट अपने ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे जाके देखते हैं हम, यहाँ पे हमारे पास में कुछ स्टाइल है। स्टाइल इन द सेंस होता है कि जैसे आपको सीडी टॉप के लिए स्टाइल चाहिए तो ये देखिए, ये ऑलरेडी सीडी टॉप के लिए स्टाइल बने हुए हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टाइल हैं, ये और भी स्टाइल आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं यहाँ पे जाके। जैसे जैसे यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस पर एक राइट क्लिक करना है या मैनुअली डबल क्लिक कर दीजिए। जब आप डबल क्लिक करते हैं किसी स्टाइल पे तो आपका स्टाइल ऑटोमेटिक यहाँ पे अपने आप बन के यहाँ पे आ जाता है इस जगह पे। अब हम किसी और स्टाइल पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए एक और स्टाइल आपका यहाँ पे आ जाएगा इस टाइप से। और इस पे क्लिक करते हैं एक और स्टाइल पे तो ये स्टाइल आपका यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए, ये ऑटोमेटिक आपके प्रोजेक्ट यहाँ पे ऐड होते चले जाएंगे।
आप चाहें तो यहाँ पे जाके अगर इस प्रोजेक्ट को आपने रिमूव करना है, सपोज कीजिए आपको ये प्रोजेक्ट नहीं चाहिए, ये वाला आपको सीडी का डिज़ाइन नहीं चाहिए, तो हम यहाँ से सिंपली करेंगे और यहाँ से उठा के इसको रिमूव ऑल और सिलेक्टेड ऑल करेंगे तो आप सारे डिलीट हो जाएंगे, एक करेंगे तो सिर्फ एक ही डिलीट होगा आपका। ये देखिए, तो ये आपका डिलीट हो गया है। अभी आपके पास में दो स्टाइल रह गए हैं कुल। देन ये आता है आपका, उसके बाद में आता है inlay double size. Inlay double size में आपके पास में इस टाइप के एल्बम के स्टाइल आ गए हैं। ये देखिए, यहाँ पे भी आप क्लिक करते हैं सिंपली और यहाँ से इसको हम ऐड कर लेते हैं। ये देखिए, ये स्टाइल आपका यहाँ पे बन के आ गया है ऑटोमेटिक। सिर्फ मिनट भर में आपने कुछ नहीं करना है, ये सिर्फ आपने क्लिक करना है किसी भी डिज़ाइन पे। ये देखिए, हम यहाँ पे स्टाइल पे क्लिक करते हैं तो जैसे हम क्लिक करेंगे ये आपका डिज़ाइन यहाँ पे ऑटोमेटिक अपने आप ऐड हो जाएगा। आप चाहते हैं इसको डिलीट करना तो सिंपली यहाँ से इसको डिलीट कर दीजिए। उसके बाद आता है आपका इनले स्लिम। इनले स्लिम में भी आपके बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो अलग-अलग हमने ऐड किए हुए हैं। इसके बाद में आता है आपका ये पेज एक्स्ट्रा पैरानोमिक, जो कि बारह बाई छत्तीस का पेज होता है एल्बम के लिए, जिसको हम यूज करते हैं। ये आपके स्टाइल आ गए हैं। इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, आप अलग से भी अपने स्टाइल इसमें ऐड कर सकते हैं, जो कि टेम्पलेट हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। हम आपको एक लिंक देंगे जिससे कि आप डाउनलोड कर सकते हैं टेम्पलेट हमेशा के लिए। ये देखिए, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस वाले डिज़ाइन पे क्लिक करते ही क्या होता है, ये आपकी एल्बम चंद मिनटों में यहाँ पे बन के तैयार हो जाती है, यहाँ पे इस जगह पे। उसके बाद ये अलग-अलग स्टाइल हैं। पेज पोर्ट्रेट, लंबा पेज अगर आप बनाना चाहते हो किसी डिज़ाइन का, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। ये यहाँ पे आपका ऐड होके आ गया है। यहाँ पे नेक्स्ट करना चाहते हो आप, इस टाइप से आपका डिज़ाइन आ जाएगा। और अलग-अलग स्टाइल यहाँ पे हमने दिए हुए हैं इसके अंदर, ये वाले, ये देखिए। आप चाहकर भी और भी डिज़ाइन इसमें ऐड कर सकते हैं। पेज स्क्वायर, ये स्क्वायर पेज है आपका। पेज स्क्वायर में भी आप किसी भी पेज को आप ऐड कर सकते हो, जैसे इस टाइप का आपको पेज चाहिए तो ये साथ साथ आपको ये भी दिखाता रहेगा इस टाइप से कि आपको कौन-कौन से स्टाइल अलग-अलग चाहिए। ये देखिए, इसमें आप चाहें तो कोई भी स्टाइल आप रिमूव कर सकते हैं, ये आपके राइट हैंड पे रहेगा हमेशा। इसको आप डिलीट करना चाहते हो, उठाइए, सिलेक्ट कीजिए और डिलीट कर दीजिए। ये देखिए, देन इसके बाद आता है आपका ये कलर का ऑप्शन। आप ब्लैक में देखना चाहते हैं, अगर कोई अपना डिज़ाइन आप ब्लैक में रखना चाहते हैं तो उसके ब्लैक के डिज़ाइन आपके अलग हो जाएंगे। ब्लू के देखना चाहते हैं, जो जो ब्लू के डिज़ाइन है वो आपके सेपरेट हो जाएंगे। देन ग्रे के रखना चाहते हैं तो ग्रे के डिज़ाइन आपके अलग हो जाएंगे। जो आपकी कलर Theme आ जाएगी वो ओनली ग्रे की रहेगी। ये देखिए, ये रेड के हैं, ये रेड की सीट पर जो काम हुआ है वो रेड के इनबिल्ट डिज़ाइन है। ये देखिए रेड का डिज़ाइन आपका अपने आप यहाँ पे आ गया है। देन अब हम यहाँ पे जाते हैं, इस डिज़ाइन को हम सिलेक्ट करते हैं, क्लिक करते हैं, ये देखिए ये एक और डिज़ाइन आ गया है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये इस टाइप से आपका एक डिज़ाइन और आ गया है। ये देखिए अब इतने सारे डिज़ाइन हमने यहाँ पे जाके सिलेक्ट कर लिए। ये देखिए ये आपके पास में अलग-अलग टाइप के डिज़ाइन आ गए हैं। ये आपका वॉल्यूम होता है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। अब इसको अगर हम सबको एक साथ करना चाहते हैं Theme को, तो यहाँ पे सिर्फ आपने क्या करना है, ऑल कर देना है। और ऑल करने के बाद क्या है, आपकी पूरी की पूरी Theme एज इट इज़ वापस आ जाएगी यहाँ पे जाने के बाद में। ये देखिए यहाँ से भी आप ऑल कीजिए सिंपली, देन यहाँ से भी आप कलर में जाके ऑल कीजिए ताकि सेम कलर ना हो। अब क्या है, सारे के सारे डिज़ाइन आपके एक ही पेज पे आ गए हैं ये वाले। अब हमें करना क्या है, सिंपली इनको यहाँ से जाके यहाँ पे आप करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। जब आप नेक्स्ट करते हैं तो जो जो डिज़ाइन आपने सिलेक्ट किए हुए थे ये वाले, ये देखिए इस टाइप से, इस टाइप से, इस टाइप से और इस टाइप से, वो डिज़ाइन आपके ऑलरेडी यहाँ पे बन के आ गए हैं इस एल्बम के अंदर। ये देखिए ये सिर्फ चंद सेकंड में आप कर सकते हैं। ये देखिए तो friends, please keep watching my tutorial on the YouTube channel.